मानव सेवा करके हम भगवत प्राप्ति तो कर सकते हैं, लेकिन हम खुद को भगवान की का दर्जा नहीं दे सकते और भगवान से ऊपर नहीं समझ सकते। ये गलती की है सोनू सूद ने और जिसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ा ट्रोलिंग के माध्यम से। नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल Nandini's Way में। मैं हूँ नंदिनी। आज कोरोना काल में लॉकडाउन में सभी को पता है बॉलीवुड में एक से एक हस्ती पड़ी हुई है, एक से एक अरबोपति लोग वहाँ पे पड़े हुए हैं। आ, वो बॉलीवुड जिसे हमारा हम ही लोगों ने बनाया है। किसी ने कोरोना काल में थोड़ा बहुत छुटपुट छोड़ के कोई बड़ी मदद नहीं की। सिर्फ और सोनू सूद एक ऐसा नाम था जिसके शायद किसी के जहन में भी नहीं था, किसी के दिमाग में भी ये चीज़ नहीं थी कि सोनू सूद जैसा बंदा जो एक विलन का किरदार निभाता है पर्दे पे और जिसको लोग शायद ठीक से जानते भी नहीं होंगे, वो इंसान अचानक से आके वो उन मजदूरों के, के लिए मसीहा बनता है जो सड़कों पे फिर रहे थे, अपने घर जाने के लिए, अपनों से मिलने के लिए बेताब थे, जो सड़कों पे रातें काट रहे थे, खाना नहीं था, उन, उनके लिए सोनू सूद एक मानव के रूप में महामानव बने, मसीहा का काम उन्होंने किया। ये सभी को पता है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। उन्होंने और सारे मजदूर लोगों ने उन्हें खुद उन्हें भगवान का दर्जा दिया है। किसी लोगों ने, किन्होंने, कितने लोगों ने अपने होटल का नाम उनके नाम पे रखा है, किसी ने तो अपने बच्चे का नाम तक उनके नाम पे रख दिया है। तो इससे बड़ी उपलब्धि एक इंसान के लिए क्या हो सकती है तुम्हारी अच्छाई का। लेकिन कहते हैं ना, ये इंसान है, ये मानव जीवन है, कमियां इसमें होती हैं, मैं मानती हूँ। अगर तुम्हारी तारीफ होती है कहीं पे, तुम अच्छा काम करते हो, उसकी तारीफ होती है, उस वो, वो तारीफ तुम्हें जो है और अच्छा काम करने के लिए प्रेरित करती है। लेकिन जब तुम, जब तुम्हारी तारीफ तुम्हारे सर पे चढ़ जाती है, जब वो अच्छाई तुम्हारे ऊपर अंदर अहंकार बन के छा जाती है, तो फिर उसका नतीजा यही होता है जो सोनू सूद ने की जो गलती की और जिस तरह से लोग उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। वो वाकई में चाहे उन्होंने, मुझे नहीं लगता अनजाने में किया होगा, उन्होंने जानबूझ के किया, पर उनको ये चीज ध्यान में नहीं रही कि मैं ये किस तरह से पोस्ट कर रहा हूँ। ट्विटर पे उन्होंने किया का महारा महाशिवरात्रि पे उन्होंने एक ट्वीट किया था जिसके लिए लोगों ने उन्हें बुरी तरह से ट्रोल किया है। उन्होंने ये बोला कि ऐसे शिवजी की फोटो भेजने से कुछ नहीं होगा, लोगों की मदद करो। ये उन्होंने, हालांकि उन्हें लगा होगा, उनका कहने का मतलब शायद कुछ और होगा, लेकिन उन्हें वो ये भूल गए कि शिव भगवान ये दुनिया के रचयिता है और सनातन धर्म में शिव ही सब कुछ है। हमारे जीवन के अंत में भी हमारे जहाँ शमशान होते हैं वहां पे भी शिव होते हैं, ये सबको पता होना चाहिए। ये सोनू सूद को पता नहीं रहा, शायद उनके अंदर शायद ये चीज भर गई कि मैं इसी चीज को पकड़ के बैठूंगा तो आ, लोग शायद मेरी तारीफ भी करेंगे।
उनको वो वो इस चीज़ को समझ नहीं पाए। हालाँकि उनकी मंशा क्या थी वो जाने, लेकिन वो ये भूल गई कि मैंने अपने आप को भगवान से ऊपर रख लिया। मैंने अपने आप को भगवान तो समझा ही समझा कि मैंने अपने आप को भगवान से ऊपर रख लिया। ये सोनू सूद की गलती है। तुम्हारी अच्छाई जब तुम्हारे अंदर अहंकार बन के छा जाती है तो यही नतीजा होता है जो लोगों ने उनके साथ किया। नहीं तो तुम्हारी अच्छाई तुम्हें गाने की ज़रूरत नहीं है। मैं मैं हमें सोनू सूद जैसे लोगों का उदाहरण हर किसी को देना चाहिए। जब इस तरह की आपदा आती है तो नामी लोगों को जो भी कर सकता है मदद करे। मैं हालाँकि हमेशा मैं एक, मैं तो व्यक्तिगत तौर से गुप्त रूप से मदद करने में यकीन करती हूँ, लेकिन इतने बड़ी आपदा में जब बड़े लोगों से हमें उम्मीद होती है वो नहीं करते, और एक ऐसा उसी बॉलीवुड का एक ऐसा इंसान जिससे हमें दूर दूर पे उम्मीद नहीं होती कि वो शायद ऐसा कुछ करेगा, लेकिन वो कर दिखाया उसने। वो मानव के रूप में मसीहा बना, लेकिन वो अच्छाई, वो तारीफ़ शायद वो हजम नहीं कर पाए। मैं यही कहूँगी उसको पचा नहीं पाए। उन्होंने अपने आप को भगवान से ऊपर समझ लिया, उन्होंने अपने आप को भगवान ही नहीं समझा, भगवान से ऊपर समझ लिया। ये उन्होंने गलती की और कोई बात नहीं, मानव है ये इंसान, भगवान भी अगर मानव के रूप में इस दुनिया में आए हैं ना, गलतियाँ तो उनसे भी होती है। ये मानव जीवन है, गलती हो जाती है। मैं चाह, मैं चाहूँगी कि सोनू सूद अपनी गलती माने और माफ़ी मांग लें, क्योंकि वो वो कुछ भी करे, कितनी भी इंसान मानवता की मदद करे, वो कुछ भी करे, लेकिन वो भगवान से ऊपर नहीं हो सकते, वो भगवान नहीं बन सकते। वो अपने आप को एक अच्छा इंसान ही इंसान अपने आप को एक अच्छा इंसान ही बना सकता है, दूसरे की मदद करके हम भगवत प्राप्त कर सकते हैं। हम ये जता सकते हैं कि भगवान के अंदर ही इंसान बैठा है, लेकिन हम अपने आप को भगवान नहीं समझ सकते, हम अपने आप को भगवान से ऊपर नहीं समझ सकते। सिर्फ़ हमारे सनातन में क्या है सबको पता है, उन्होंने भगवान जी का अपमान किया है, यहाँ पे उन्होंने गलती की है और उन्हें अपनी इस गलती के लिए माफ़ी मांगनी चाहिए। हो जाती है गलती, ये इंसानी फितरत है। इंसान अगर दुनिया में आया तो इंसान गलतियों का ही पुतला है, हो जाती है। अगर उन्होंने अनजाने में किया है उन्हें तब भी माफ़ी मांग लेनी ही चाहिए। अगर उन्होंने अगर उन्होंने जानबूझ भी किया है तो वो नहीं कर, नहीं माफ़ी मांगेंगे। मैं यही कहना चाहूँगी सोनू सूद को कि उन्हें अपनी गलती मान लेनी चाहिए और कि अनजाने में मुझसे हुआ है। कोई भी इंसान, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, इसमें जरा सा भी शंका नहीं है, क्योंकि हमें पता है हम एक दिन पे भी सड़क पे रहते हैं, हमें कहीं दूर दूर तक कोई चीज़, कोई कहीं एक सहारा नजर नहीं आता, एक कप चाय या पानी की भी उम्मीद नहीं होती है। जब अचानक से वही चाय का मिल जाता है, पानी का गिलास मिल जाता है, तो हमें उससे उस, उसका वो हमें अमृत लगता है। इसमें कोई शक नहीं कि जो तुमने मदद की इस आपदा में, कोरोना काल जैसे में, ये बहुत बड़ा महान काम है। लोग ने तुम्हें मानव का मसीहा, उन लोग मजदूरों का मसीहा तक कहा, महामानव कहा, लेकिन ये अच्छाई जब आपके अंदर अहंकार का रूप ले चुकी है तो इसको मार दो।
उस अच्छाई से तुम भगवत को प्राप्त कर सकते हो। अगर तुमने अनजाने में यह चीज़ कही है, तब भी माफ़ी मांग लो। अगर तुमने जानबूझ के ये सब किया है, अपने आप को भगवान से ऊपर रखा है तो आप गलत दिशा में जा रहे हो। मानवता की तरफ़ मुड़ाओ, भगवान अपने आप मिल जाएँगे। भगवान आपको अपने दिल में अपने आप जगह दे देंगे। ये अहंकार तो रावण का भी क्या हल किया था सभी को पता है। इसलिए अपने आप को भगवान से न तो भगवान के बराबर समझना, भगवान समझो, न भगवान से ऊपर समझने की कोशिश करो। अच्छे काम करते रहो, मानवता की मदद करते रहो, भगवत प्राप्त अपने आप होगा, बहुत सागर पार अपने आप हो जाएगा। इसलिए मैं लोगों को यही कहना चाहूँगी कि अगर उनसे अनजाने में गलती हुई है तो वो उन्हें माफ़ी मांग लेनी चाहिए। अगर वो नहीं मांगते हैं तो उनका ये अहंकार है और अहंकार इंसान को फिर इंसान नहीं रहने देता है। अहंकार फिर इंसान को कुछ नहीं दे, देख, देखने देता। ये बहुत गलत चीज़ है। मैं सोनू चीज़ जी को एक ही बात कहना चाहूँगी, अगर अहंक अच्छाई ने आपके अंदर अहंकार का रूप ले लिया है तो इसको जल्दी से मार डालो, क्योंकि आपके किए हुए अच्छे कर्म फिर सारी मिट्टी में मिल जाएँगे। नमस्कार। आ, मेरे वीडियो अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक कर देना, अगर थोड़ा सा और भी अच्छा लगता है तो ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, और बहुत अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जब मेरी आने वाली कोई भी नई वीडियो आती है तो आप तक इसकी नोटिफिकेशन बराबर आती रहे। नमस्कार।